नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर। और आज हम बात करने वाले हैं एंगुलर 2 के ऊपर। जी हां, एंगुलर 2, जिनका नारा है one framework for mobile and desktop. आपको एक फ्रेमवर्क का इस्तेमाल करके मोबाइल एप्लीकेशन, डेस्कटॉप एप्लीकेशन, चाहे जितना भी कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन हो, आप बना सकते हैं। ये पावर है एंगुलर 2 का। और जो लोग अभी थोड़ा सा अपना सर घुमा रहे हैं, सर खुजला रहे हैं, मैं उनको बताना चाहूँगा कि एंगुलर और एंगुलर 2 दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एंगुलर बिल्कुल ही अलग चीज़ है, एंगुलर 2 बिल्कुल ही अलग चीज़ है। तो ये दोनों में क्या डिफरेंस है ये मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आज हम लोग बात करेंगे एंगुलर 2 के ऊपर। तो चलिए जानते हैं इसका थोड़ा सा हिस्ट्री। एंगुलर 2 सन 2014 में सबसे पहली बार एनजी कॉन्फ्रेंस यूरोप में डिक्लेयर किया गया था, अनाउंस किया गया था, लॉन्च किया गया था। एंगुलर 2 लॉन्च होते ही दुनिया भर के डिज़ाइनर और डेवलपर के अंदर हड़कंप मच गई। और आपको बता दूं, ये हड़कंप इसलिए मची क्योंकि एंगुलर 2 गूगल का प्रोडक्ट है और गूगल जैसे बड़ा कंपनी का प्रोडक्ट एक ही बार एक एंगुलर से डायरेक्टली एंगुलर 2 पे जंप हो गया। बीच में बहुत सारे वर्जन छूट गया था। उस टाइम में करंट वर्जन था एंगुलर 1.3 और 1.3 से डायरेक्ट 2.0 पर जंप कर दिया गया। इसी बात को लेके डिज़ाइनर और डेवलपर के अंदर में बहुत सारे कंट्रोवर्सी हो गई। लोग अब ये सोचने लगे कि हम एंगुलर पढ़ें कि एंगुलर 2 पढ़ें, और बाद में सभी का डाउट क्लियर हो गया जब एंगुलर 2 फाइनली रिलीज हो गया। और एंगुलर 2 के फीचर्स को देखते हुए सभी ने एंगुलर 2 को आसानी से एक्सेप्ट कर लिया और आज दुनिया का number one M V W JavaScript framework Angular बन चुका है, जिससे आप जितना बड़ा भी complex mobile application, desktop application बना सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये एम वी डब्ल्यू है क्या, मॉडल, व्यू और व्हाटएवर। आपने एम वी सी का नाम सुना होगा, मॉडल, व्यू, कंट्रोलर। उसी तरह एम वी डब्ल्यू, मॉडल, व्यू और आप जो बनाएंगे मतलब व्हाटएवर। शुरू शुरू में एंगुलर को डिजाइनर के व्यू के हिसाब से बनाया गया था, लेकिन धीरे धीरे उसे डेवलपर लोगों ने एक्सेप्ट करना चालू किया और मोर कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन बनाना चालू किया। इसे देखते हुए एंगुलर के डेवलपर ने इसे देखते हुए एंगुलर के डेवलपर टीम ने हार्ड वर्क किया, इसे एनहांस किया और एंगुलर 2 रिलीज किया।
अब बात आती है angular 2 इतना फेमस क्यों है, सारे लोग, दुनिया भर के डिज़ाइनर डेवलपर लोग एंगुलर के बारे में क्यों बात करते हैं और क्या आज ए डिज़ाइनर, आज ए डेवलपर आपको angular 2 सीखना चाहिए, इसी का जवाब हम आपको देंगे। उससे पहले हम बात करते हैं angular 2 फ्रेमवर्क के कुछ फीचर्स के बारे में। इसका जो टैगलाइन है वही आपको बताता है कि ये कितना पावरफुल है। आपको बता दें कि एंगुलर के होम पेज पे आप देखेंगे तो वहाँ एक ही चीज़ लिखा है, one framework for mobile and desktop. इसका मतलब एक ही फ्रेमवर्क से आप mobile development, desktop application development सारा काम कर सकते हैं और फ्रंट एंड डेवलपमेंट का काम भी आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए इसका जो फीचर्स है इसे और डिटेल्स में देखते हैं। पहला जो फीचर्स है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा वो है क्रॉस प्लेटफॉर्म, जिसमें आता है progressive web apps. Angular 2 use करता है मॉडर्न वेब प्लेटफॉर्म जो कि कैपेबल है आपको डिलीवर करने के लिए app like experience, high performance, offline and zero step installation. Angular 2 की मदद से आप बना सकते हैं नेटिव मोबाइल एप्लीकेशन। आपको यूज करना है आयोनिक फ्रेमवर्क, नेटिव स्क्रिप्ट या फिर रिएक्ट नेटिव। थोड़ा बात करते हैं डेस्कटॉप फीचर्स के ऊपर। angular 2 से आप बना सकते हैं कॉम्प्लेक्स डेस्कटॉप एप्लीकेशन जो कि सारे प्लेटफॉर्म पे काम करेगा, चाहे आप मैक पे हो, विंडोज पे हो, चाहे आप लिनक्स पे हो। अब बात करते हैं स्पीड एंड परफॉर्मेंस की, जिसमें सबसे पहले बात होगी कोड जनरेशन की। एंगुलर आपके टेम्पलेट को कोड पे कन्वर्ट करता है जो हाईली ऑप्टिमाइज हो जाता है अभी का जो जावास्क्रिप्ट वर्चुअल मशीन्स के लिए, जो आपको फ़ायदा देता है, बेनिफिट देता है आपके हाथों में कि आप लिख सके कोड फुल्ली प्रोडक्टिविटी के साथ एक फ्रेमवर्क के ताकत से। अब बात करते हैं यूनिवर्सल की। angular 2 का इस्तेमाल किसी भी सर्वर साइड लैंग्वेज के साथ आप कर सकते हैं, जैसे कि Node J S, dot net, P H P या फिर अदर भी कोई सर्वर साइड लैंग्वेज के साथ। ये आपको इंस्टेंट रेंडरिंग करके देती है H T M L and C S S में और बेहतर है आपके एस ई ओ के लिए। अगर आप angular 2 पे राइट किए हैं आपके एप्लीकेशन तो ये बहुत ही ज़्यादा एस ई ओ फ्रेंडली होती है। बात करते हैं कोड स्प्लिटिंग की। angular 2 बहुत ही क्विकली लोड होती है क्योंकि इसके अंदर बना हुआ है राउटर सिस्टम।
अगर आपने बनाया है अपना एप्लीकेशन angular 2 में तो बहुत ही जल्दी लोड हो जाता है, क्योंकि ये काम करता है पावरफुल राउटिंग सिस्टम से। ये बस आपको उतने ही सेक्शन दिखाता है जितना आपके यूजर को नीड हो। अब बात करते हैं प्रोडक्टिविटी की। ये बहुत ही क्विकली यूआई व्यू बना सकता है जो कि बहुत सिंपल और बहुत पावरफुल टेम्पलेट सिंटैक्स हो। और इसमें आपको मिलती है Angular CLI C L I command line tool, start building fast, add component and test then instantly deploy, जिससे आप बहुत ही जल्दी फास्टली अपना कोड बना सकते हैं और उसे डिप्लॉय कर सकते हैं। बात करते हैं एनिमेशन की। angular 2 की मदद से आप हाईली परफॉर्मेंस कॉम्प्लेक्स एनिमेशन बना सकते हैं एक छोटे से कोड एपीआई की मदद से। इसके साथ साथ आपको मिलते हैं और ढेर सारे फीचर्स, वो सारा डिटेल्स आपको मिलेगा angular dot I O, Angular 2 के ऑफिशियल साइट पे। अभी आपके दिमाग में ये ख्याल आ रहा होगा कि क्या मुझे angular 2 सीखना चाहिए, तो बिल्कुल जो भी स्मार्ट है उसका एक ही आंसर होगा कि यस, हम सभी को angular 2 सीखना चाहिए। अगर आप 2016-17 के डिज़ाइनर या डेवलपर है तो आपको angular 2 सीखना ही चाहिए, क्योंकि फ्यूचर में इसका बहुत ही अच्छा स्कोप है और इसका फ्यूचर ब्राइट है। हो सकता है ये आपके लिए लाइफ चेंजिंग हो, आज ये डिज़ाइनर आज ये डेवलपर। तो इसे हम सीखेंगे कैसे, वो भी हम आपको थोड़ा सा बताते हैं कि angular 2 सीखने के लिए आपको एंगुलर पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बस आपको जावास्क्रिप्ट में थोड़ा सा डेप्थ नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जावास्क्रिप्ट का फंडामेंटल, जावास्क्रिप्ट का थोड़ा बहुत ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड अगर आपने पढ़ लिया है तो आप angular 2 पढ़ सकते हैं। वैसे तो angular 2 में ई एस सिक्स टाइपस्क्रिप्ट का इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आपको नहीं आता कोई बात नहीं, एक नया लैंग्वेज पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, टाइम लग सकता है। आप चाहे तो पहले उसे पढ़ ले, फिर angular 2 करें, या फिर आप डायरेक्टली जावास्क्रिप्ट जो आपने पढ़ा है उसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो बिल्कुल वैलिड है angular 2 के लिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सबको ये एपिसोड अच्छा लगा होगा और आप सबको बता दूं कि हमें आज के टाइम पे angular 2 ज़रूर पढ़ना चाहिए। और एक गुड न्यूज़ ये भी है कि बहुत ही जल्द हम हमारे चैनल में angular 2 के ऊपर फुल ट्यूटोरियल सीरीज लेके आएंगे, ताकि आपका जो angular 2 का कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो सके, आप भी angular 2 पे एप्लीकेशन या कॉम्प्लेक्स साइट बना सके। आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप सीख सकें web design, web development, freelancing, YouTube training, वो भी बिल्कुल हिंदी में। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं, आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों।